What's going on guys, RG here. मैं आ गया हूँ आप लोगों के लिए लेके एक और video. Like share and subscribe दबा दो CRICKET BY RG पे। और आज की वीडियो का मुद्दा थोड़ा सा अजीब है, गर्म है, मतलब बहुत ज़्यादा अजीब है। सानिया मिर्ज़ा जो कि हमारे इंडिया की एक बहुत ही ज़्यादा प्रोमिनेंट टेनिस प्लेयर हैं, रादर इंडिया की वन ऑफ द फाइनेस्ट नहीं द फाइनेस्ट टेनिस प्लेयर मैं अगर बोलूँ तो सानिया मिर्ज़ा हैं। And she got married to Pakistani ex captain, former captain या जो मर्जी कह लो, Shoaib Malik. In 2012 she have a baby with him of 10 years, 10 साल का उनका बेटा है। एंड आई थिंक सारी बातें ठीक है यार, मैं देखो कोई मुस्लिम टेंजेंट पे नहीं जाना चाहता, मैं कोई इस्लामिक टेंजेंट पे नहीं जाना चाहता, that's completely their own entity, तो वो अपने लेवल पे बात करें, ठीक है। बट एक चीज़ मतलब आज मेरे को पता चली कि शोएब शोएब मलिक ने he has got married again to somebody, कोई पाकिस्तानी एक्ट्रेस है, ठीक है, it's his life, it's their personal decision, कोई इसके ऊपर बोलने वाला नहीं बनता। उनके डिवोर्स के रूमर्स आ रहे थे, वो भी बात अलग है, वो भी उनका पर्सनल डिसीजन है, nobody is there to speak in between them and in front of their choice, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करते हैं उनके मतलब मैट्रिमोनियल स्टेटस की, तो सानिया मिर्ज़ा की तरफ से डिवोर्स रूमर्स पहले रिवोक किए गए थे, कहा गया था ऐसी कोई बात नहीं है। बट उसके थोड़ी देर बाद, अभी दो चार दस दिन पहले की बात है, जहाँ पे आ, सानिया मिर्ज़ा ने बड़ी ही एक अजीब सी स्टोरी पोस्ट करी थी इंस्टाग्राम पे। आजकल टाइम ऐसा है कि इंसान दोस्तों से ज़्यादा सोशल मीडिया को अपना समझता है, तो अगर हम बात करें तो उन्होंने ये पोस्ट करा था कि divorces are hard and I am sure it they I am sure they are, but honestly एक चीज़ बोलूँ कि अगर आपकी अपने पार्टनर से नहीं बनती है तो ठीक है, आप हो सकता है उनसे कभी बात ना करो, उनसे अलग हो जाओ, दूर हो जाओ, वो ठीक है, सारी बात ठीक है, वो चल जाएगा। बट लेकिन अगर आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हो, जो सबसे बड़ी शॉकिंग चीज़ मुझे आज पता चली, हिंदुस्तान टाइम्स के आर्टिकल के अंदर भी ये चीज़ मेंशन थी और एक दो जगह ट्विटर पोस्ट में भी ये चीज़ मेंशन थी और न्यूज़पेपर्स भी ऐसे हैं जहाँ पे ये चीज़ मेंशन थी कि Shoaib Malik got married without telling Sania Mirza. I think इससे ज़्यादा घटिया चीज़ नहीं हो सकती। एटलीस्ट पार्टनर, चलो आपको वहाँ पे चार शादियाँ परमिटेड हैं आपके धर्म में जो भी है, लेकिन आपके पार्टनर का इतना हक तो बनता है कि एटलीस्ट इस डिसीजन, आप चाहे बात ना करो, साथ ना रहो, वो बात टोटली अग्री करते हैं, लेकिन अगर आप सेकंड मैरिज जैसा डिसीजन ले रहे हो That is a complete betrayal and without divorcing her. तो ये सुन के थोड़ा सा मुझे शौक लगा एंड I think disturbing है ये किसी के लिए भी। एंड यहाँ पे बहुत सारे लोग मैंने ये बोलते हुए सुने हैं कि हाँ यार she should be like this, ऐसा नहीं। नहीं यार, Sania is our sister and I think we all should stand by her, support करना चाहिए। जो भी उनका डिसीजन रहा है it's her personal choice, जैसा भी रहा है it's her personal choice. अब उसके रेपरकशंस हैं जो भी हैं, she is going to face them. But किसी के लिए भी मतलब हाँ ठीक है तुम्हारी नहीं बन रही, तुम चाहे सालों भर बात ना करो वो भी चलेगा, सॉर्ट नहीं हो रहा है कोई बात नहीं, ना करो, लेकिन ये नहीं यार, if you move ahead without telling your partner, मैं मतलब तो टोटली डिसएग्री करता हूँ। ये एक मतलब थोड़ा सा मेरे को देख के शौक लगा। एंड I think इतने बड़े लेवल पे होने के बाद अगर ये चीज़ एक क्रिकेटर के साथ या एक टेनिस स्टार के साथ हो सकती है तो भाई क्या ही बोल सकते हैं। हाँ ठीक है यार, झगड़े हो जाते हैं, नहीं होती है बात, अब ना करो बात, लेकिन अगर आप मूव ऑन कर रहे हो तो at least that person should be informed. उनको बोल दो कि भाई I am looking for the other person in my life and I think we should split. But ये चीज़ तो मतलब बहुत ही ऑड लगी। अगर हाँ अब आपके अब बहुत से लोग बोलेंगे कि धर्म में परमिटेड है, ठीक है परमिटेड है, बट दूसरे बंदे को पता तो होना चाहिए यार, बिना बताए नहीं, शादी नहीं दूसरी। ये मैं थोड़ा समझ से परे हो गया सीन। बाकी आपकी क्या थॉट प्रोसेस है ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। I am shocked at this, मतलब थोड़ा अजीब लग रहा है सोच के सुन के। क्या बोल सकता हूँ यार, मैं आपके विचार जानना चाहूँगा, आपके क्या विचार हैं। बाकी लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो या ना करो, ये तुम्हारी मर्ज़ी है। बट आज की वीडियो में थोड़ा सा मन दुखी है बनाने में, मतलब सुन के अजीब लगा, बुरा लगा, एंड बुरा भी सानिया के लिए लगा। And I think we should be supportive to her, मतलब instead of putting up harsh comments और something like that, we should not do that. It is totally her bad time and as a fan, as a supporter, we should stand by her. Cricket और टेनिस दोनों के हवाले से ये बुरी खबर है, लेकिन इंसानियत के तौर पे ये बुरी खबर है। ठीक है आपकी बात नहीं हो रही, आप मत करो बात, लड़ाई कर लो, झगड़ लो, कभी बात मत करो, लेकिन अगर आप मूव ऑन कर रहे हो and being in a relationship आप मूव ऑन कर रहे हो, चाहे वो ऑन पेपर है रिलेशनशिप, तो आपको मतलब एटलीस्ट इन्फॉर्मेशन देना या बताना या उनको बोलना ज़रूर बनता है। अगर आपकी सीधी खबर आपको इंटरनेट से पता लग रही है, वो चीज़ जान के बड़ा अजीब लगेगा। That should not happen. बाकी गाइस टेक केयर। मेरे को ऐसा लगा कि इस मुद्दे पे थोड़ा सा अपना व्यू पॉइंट रख सकते थे तो मैंने रख दिया, बाकी आपकी मर्ज़ी है, लाइक करो या ना करो, शेयर करो या ना करो, बट मैं आप लोगों के लिए जो मन में बात थी वो बोलने का मन किया, मैंने बोल दिया। जय हिंद, मिलता हूँ बहुत जल्दी।